कि आप सभी लोग सो येस कल हमारी एक्जाम है सीए सीटी की का गई है वो इंतहाम की गड़ी साथ महीं है ना दिल में थोड़ी सी धक-धक बेचैनी सी होगी सो लेकिन चिंता करने की बिल्कुल बात निया एक्जाम आपको बहुत अच्छा जाने वाला है बहुत अच्छा जा आते हैं और यह बहुत होता है कि एक्जाम के फ़ले धक धक होती है एक्जाम के फेले टेंशन होती है और जब एक्जाम बस लेप टॉप खुल रहा होता है जहां मतलब की जब क्लिक करना तो तब भी हड़ बढ़ा जाते हैं तो क्या सटिप्स रहेगी बच्चों के लिए जिससे उनका पेपर बहुत अच्छा जाएंगे आपको देना चाहेंगे मौनिंग जैसे पहला जो सेशन होता है और बच्चे क्या करते हैं फिर कॉल करके पूछते हैं कि यार क्या हुआ और अगर खुदाना खास्ता उसने बोल दिया कि वो पेपर तफ आया है तो हमारा जो मौराल है वो पुरा डाउन हो जाता है तो आपको किसी से पूछना नहीं कि तेको हर किसी का पेपर अलगाने वाले जो भी स्लॉट में एक्जाम होने वाली उनके पेपर भी डिफर होते है तो आपको किसी से पूछके कोई मतलब नहीं बनेगा उससे आप हो सकता है और और आप डिमोटिवेट हो जाओ तो वह बिल्कुल भी नहीं करना है दूसरी चीज जब आप एक्जाम दे रहे हो तो आस पास के आवाज हैं मतलब अगर आप लटसे की खिड़की खुली है रो आपके बढ़ो कुछ नया करने की कोशिश मत करो कि यह पढ़ लिया वो पढ़ लिया जितना हम नहीं पढ़ा है उतना पॉफेक्टी करके जाओ सेकेंड दिंग एक्जाम पूरा लिखना है तो पूरा क्लिक करके आना है और किसी का अगर सिस्टम फेलियर आ जाता है इंटर करोगे तो वह सुलिशन आपको दे पाएंगे विकोज यार टेक्निकल टीम उन्होंने बिठाके रखी है टेक्निकल टीम बिठाके रखी है तो वह मैनेज करेंगे तो यह चीज आपको जहान रखना है और आई थिंग सो यार विश्यू अल्टी बेस्ट अल्ट लुक मतलब थे अब हम पूरी दुआ करते हैं हम पुरी आपके लिए दुआ करेंगे किए अपको बहुत ऐख तार सथ हो और बस थोड़ा सा धियां देना टेक्निकल का थोड़ा दियां देना है प्रफिटिंग नहीं करना है ना और क्योंकि एक्साम कई बार कैंसल होते हैं और इंपोर्टन पॉइंट है और यार वोईस ना आए आजू बाजू से शोर ना वो भी आपके साथ वाले आपके पड़े हुआ है आपको बन जाएंगे सारे और सबसे इंपोर्टन चीज़ दोस्तों पूरा पेपर अटेंप्ट करना जैसे अब बढ़ सरने का पूरा पेपर अटेंप्ट करना एक भी एमसी क्यू छोड़ना नहीं है आपके बढ़ सर्फ आपका पेपर बहुत अच्छा जाए और पेपर के बाद हम लोग मिलेंगे धंवाल करेंगे मस्ती करेंगे तो यह सटेंक्यू सो मच बढ़ाए गाई गाइस टेक्या